चलो दोस्तों, शुरू करते Chacha Chaudhary Aur Fifty Fifty. चाचा जी, मुझे भूख लगी है। देखते हैं तुम्हारी चाची ने क्या बनाया है। जल्दी पूछो। बीनी, हमें बहुत भूख लगी है, लंच तैयार है। निठल्लों को कुछ काम धाम कुछ काम धाम नहीं, बस खाना और खाना। पहले कुछ कमा कर लाओ, फिर रोटी मिलेगी। साबू आओ, आज बीनी का पारा हाई है। बिना कमाई के घर में मत घुसना। हम क्या काम करेंगे? मेरे साथ बिजनेस करो, करोड़ों कम कमाओगे। कैसे? विदेश में फ्री स्टाइल कुश्तियों में पहलवान करोड़ों कमाते हैं। तुम्हारा यह पट्ठा कब काम आएगा? मैं तुम दोनों को अपने खर्च पर विदेश ले जाऊंगा। आओ साबू चले। मारो मारो मारो। हाँ, आठ नौ और दस। इस इस कुश्ती का विजेता। आओ इनाम की रकम आधी आधी बांट ले। वापसी। क्यों चाचा चौधरी, मेरी स्कीम से मालामाल हो गए ना? चाचा जी, इस रकम का हम क्या करेंगे? इसे सेविंग में डालकर बाकी का जीवन आराम से गुजारेंगे। चौधरी, अब तुम अपने रास्ते और मैं अपने। रुको, मुझे दूसरा ख्याल आया, अगर तुम दोनों को मार दूं तो सारा रुपया मेरा हो जाएगा। रुपयों का बैग मुझे दो। छछूंदर बेईमान, जाओ। चाचा जी, अब उसके पैसे को भी सेविंग में सेविंग में लगा देंगे। नहीं, इसे चैरिटी में देंगे। बीनी का पर्स। सुगा, अगर हम इस महिला को गिरा दे तो मैं उसका पर्स लेकर रफू चक्कर हो सकता हूँ। ठीक है फूका, लो छिलका तो वैसे भी फेंकना था। मुझे कुछ शॉपिंग करनी है। मैं इसके पीछे चलूँ ताकि जब यह गिरे मैं झट से पर्स उठा लूँ। ओ, यही मौका है। बचाओ। मारा गया बेचारा फूका। सारी मैं फिसल गई थी। हाय मेरी कमर। फूका, तुम्हें शर्म आनी चाहिए, एक औरत से मात खा गए। सुगा, मेरी कमर टूटी जा रही है और ऊपर से तुम बरस रहे हो। तुम कैसे दोस्त हो? इस बार मैं इसे चा, उसे चाकू दिखाऊंगा और पर्स छीन लूंगा। वह जा रही है, गनीमत है कि मोटे लोग धीरे चलते हैं। औरत, अगर तुम अपनी जान की सलामती चाहती हो तो अपना पर्स मेरे हवाले कर दो। धड़ाक, आओ यह लो। पता नहीं मच्छर का आक्रोश कहाँ से आ जाते हैं। वह फिर तुम्हें चकमा दे गई। उसने अचानक मुझ पर वार कर दिया था। अब यह रिवॉल्वर उससे निपटेगी। अगर वह पर्स मेरे हवाले नहीं करेगी तो मैं उसे गोली मार दूंगा। अरे रुको, तुम्हारी गन की आवाज़ सुनकर पुलिस आ जाएगी और तुम पकड़े जाओगे। मेरी गन में साइलेंसर लगा है, आवाज़ नहीं होगी। ठीक है, हम इन्हें बदल लेते हैं। अब उससे अब इससे उसे मारूंगा। कहो, तुम अपना पर्स मेरे हवाले करोगे या तुम्हें मारने के बाद मैं उसे ले लूँ? मैं पर्स नहीं दूंगी। ठीक है, फिर गोली खाओ। ओ, यह फायर क्यों नहीं कर रही? क्योंकि उसमें बुलेट नहीं है। जब गन चलेगी चलेगी नहीं तो आवाज़ कहाँ से होगी?
मैं मुक्का मार कर तुम्हारी नाक तोड़ दूँगा। तुम जानते हो जो मेरे हाथ में गन है वह गोलियों से भरी है। हैंड्स अप। तुमने मेरे साथ ऐसा क्यों किया? क्योंकि जिसे तुम लूटना चाहते थे वह मेरी पत्नी है। गोलमाल। ओ, मुझे प्यास लगी है मगर मटका खाली है। आज नल में पानी नहीं आया, शहर में पानी की तंगी है। मिनिस्टर साहब, शहर में पानी की कमी के लिए आप क्या कर रहे हैं? मैंने पानी का रेट बढ़ा दिया है, महँगी चीज़ किफ़ायत से इस्तेमाल होती हैं। सेठ जी, मेरी बहन मूर्ति को अपनी, मेरी बनाई मूर्ति को अपनी दुकान में बेचिए, आपका फ़ायदा होगा। अभी आर्थिक मंदी है, बाद में आना। सिर्फ़ तीन सौ का सैंपल, आप इसे पंद्रह सौ में बेच सकते हैं। मूर्ति रख लो, बिक जाए तो रुपये दे देना। यह मेरा मोबाइल नंबर है, अगर ऑर्डर मिले तो मुझे बुला लेना। ठीक है, बिक गई तो रुपये मिल जाएँगे। कुछ देर बाद ड्राइवर गिफ्ट शॉप पर रोकना, यहाँ वह मिल जाएगी। हमको एक स्टैचू खरीदना माँगता। मैडम, यह नया सैंपल आया है। वाओ, ब्यूटीफुल। हम इसको लेता प्राइस पंद्रह सौ। हमारा नोएडा में इंपोर्ट एक्सपोर्ट का कंपनी है। है हमको ऐसा सौ मूर्तियाँ माँगता दे सकता? मोटा प्रॉफिट। मैं एक हफ़्ते में तैयार करवा दूँगा। तुम इसकी, तुम इसका कीमत ले लो, सब रेडी मिलेगा। बाकी का सेकंड वीक में लेने आएगा। कारीगर को फ़ोन करके बुलाया। मुझे अर्जेंट सौ मूर्तियाँ चाहिए। सौ मूर्तियाँ में तो काफ़ी, मूर्तियों में तो काफ़ी मटेरियल लगेगा। इतना रुपया तो मेरे पास नहीं है। यह लो तीस हज़ार रुपया एडवांस, काम शुरू करो। मैं अगले हफ़्ते तक आ जाऊँगा। अगले हफ़्ते। वो एक हफ़्ता हो गया, ना तो विदेशी महिला आई, ना आई नहीं मूर्तिकार। चाचा जी, एक मूर्तिकार और विदेशी महिला ने मुझे ठग लिया। रमणीक सेठ, फिक्र न करो, न्यूज़पेपर में ऐड देते हैं कि बढ़िया मूर्तिकार चाहिए। विज्ञापन आ गया। अब आगे का आगे का काम करना है। मूर्तियों का बढ़िया कारीगर चाहिए। मैं सामने के कंप्यूटर में इंटरव्यू लूँगा। तुम इस सीसीटीवी कैमरा में देखते रहना। जैसे ही वह ठग आए, बटन दबा देना, सायरन बज उठेगा। कई कारीगर इंटरव्यू के लिए आए। यह वही जालसाज है। बटन दबा दूँ? तुमने सेठ को ठगा था? नहीं। साबू इसे समझाना है। कबूल है। यह सारा मैडम का प्लान था। चलो बड़े घर। हाथों में हाथ। तुम एक निकम्मे पति हो। सारी दुनिया के लिए तुम अपनी जान जोखिम में डालते हो। अगर बीवी के साथ बातें करने के लिए तुम्हारे, मगर बीवी के साथ बातें करने के लिए तुम्हारे पास दो मिनट नहीं है। दूसरे सारे हस्बैंड अपनी वाइज वाइज को सैर सपाटे के लिए दूर दूर तक ले जाते हैं, मगर तुम अपनी पत्नी को गली की नुक्कड़ तक नहीं लेकर जा सकते।
बेकार आलसी, राकेट अंदर भूचाल आया है। विनीत, गुस्से मत हो, मैं तुम्हें अभी घुमाने बाजार ले जाता हूँ। सच तुम कितने अच्छे हो। मार्केट में कितनी रौनक है। चौधरी, आपने अपनी पत्नी का हाथ क्यों पकड़ा है? क्या आप समझते हैं कि वह कहीं खो जाएगी? नहीं, मुझे डर है कि कहीं हाथ छोड़ते हुए शॉपिंग के लिए किसी स्टोर में न घुस जाए। डूँगा वह Chacha Chaudhary आ रहा है, उसे लूट लो। मगर कैसे? उसने अपनी बीवी का हाथ पकड़ रखा, समझ लो जैसे वह बकरा खूंटी के साथ बंधा है। पिस्तौल दिखाते ही वह सब कुछ निकाल कर आगे रख देगा। सब कुछ निकाल कर बाहर रखो, वरना जान से हाथ धो बैठोगे। इससे तो बेहतर था कि मैं कुछ शॉपिंग कर लेती। देखते नहीं, मेरे दोनों हाथ खाली नहीं है, तुम मेरी पॉकेट से रुपए निकाल लो। गुड। हाँ मेरी गर्दन, रहम, भागो, हा हा। चाचा चौधरी का दिमाग कंप्यूटर से तेज तेज चलता है। किलो पर सवा किलो। साबू, तुम्हारे कदम मेरे कदमों से बड़े हैं, रॉकेट भी मुझसे तेज दौड़ सकता है, फिर भी तुम दोनों मुझसे पीछे रहते हो। यह आपको इज्जत देने के लिए हम ऐसा करते हैं, या फिर यूँ कहो कि अगर रास्ते में कोई मुसीबत आए तो उसे पहले मैं झेलूं। वह ज़्यादा आगे निकल गए हैं, रॉकेट जाकर देखो वह कहाँ गए। बोले तो भेजा उड़ा दूंगा। तुम्हारे मुंह में टेप लगा दी है, अपनी स्टिच नीचे गिराओ। अब जो तुम्हारे पास है मेरे हवाले करो। एक रुपये का नोट और निकालो। वह दूसरी जेब देख रहा हूँ। वह दूसरी जेब देख रहा है। फिर एक रुपया और देखो। तीसरी बार भी एक का नोट। एक ही बार में सारा पैसा क्यों नहीं निकालते? गर, ओ धाए, मुझ पर हमला करता है। आओ, अब तुम गिर गए हो, भागो। वाऊ, ओ यह क्या? मैंने पैसे धीरे धीरे इसलिए निकाले थे ताकि मेरे साथियों को यहाँ तक पहुँचने में वक्त मिल जाए। चाचा चौधरी का दिमाग कंप्यूटर से तेज चलता है। कुत्ता बिल्ली, रॉकेट अंगड़ाई सुस्ती की निशानी है। आओ जाओ, जाकर सात आठ किलोमीटर से दौड़ लगाओ, चुस्ती आ जाएगी। तेज भागो, सोचो आगे दूध का कटोरा मिलेगा। गर वाऊ, कुत्ते बिल्ली का बैर कभी खत्म नहीं होगा। मिसेज दोबा, देखो तुम्हारी प्यारी बिल्ली को एक कुत्ता खदेड़ रहा है। मैं उस आवारा कुत्ते को कार से कुचल कुचल दूंगी। दोबा, गाड़ी और तेज चला, कुत्ते को छोड़ना नहीं। धड़ाक। रॉकेट अभी तक लौटा नहीं, जाकर देखूं।
उसे मरना तो है ही, कुचल कर नहीं तो मेरी गोली से। ओह, अगर जल्दी मैंने कुछ न किया तो मेरा कुत्ता मर जाएगा। चल मेरी पगड़ी दिखा कमाल। ओ मैडम, बेजुबान जानवर को गोली मारना अच्छा नहीं। सारी लुटेरे। रोला, हमें सूचना मिली है कि ट्रेजरी से फेडरल बैंक में पैसा आया है। मैडम गजालो, जब तक चाचा चौधरी शहर में है तब तक फेडरल्स तो दूर कोई पिगी बैंक भी नहीं तोड़ सक लूट तोड़ सकता। उस लाल पगड़ी को हमारा ब्रेन टैक संभाल लेगा। ब्रेन टैक और जॉब के लिए गजालो हमेशा तुम्हें ही क्यों चुनती है? क्योंकि उनको यकीन है कि वह मिशन मेरे द्वारा ही पूरा होगा। चाचा चौधरी का निवास स्थान आ गया। वह कोर्टयार्ड में बैठा है। रट बरसात में मेरी पगड़ी गीली हो गई थी, सुखाने के लिए उसे धूप में रखा था। तुमने उसकी चिंदिया उड़ा दी। अब मैं तुम्हारी धज्जियाँ उड़ाने जा रहा हूँ। धड़ाक। आओ चौखट चौखट भाग। टैंक तुम्हारी टैंक तुम्हारा पानी लीक हो गया। तुम्हारी हालत बताती है कि तुम नाकाम ना, नाकामयाब रहे। हाँ मैडम, फेडरल बैंक को आज ही लूटना ज़रूरी है, इसलिए चलो। इत, क्या इतना बड़ा ट्रक वहाँ ले जाना ज़रूरी है? कार ज़्यादा तेज़ दौड़ती है। हमें 500 करोड़ रुपया लादना है, जिसके लिए हमें बड़ी गाड़ी चाहिए। दावा बोलो। दाएँ। तुम बोर्ड ने स्कूटी के लिए मुझे मैनेजर बना दिया है। मैंने सुना था तुम हमेशा लाल पगड़ी में रहते हो। तुम्हारे आदमियों ने गोलियों से उसका जाल बना दिया। अगर तुमने स्ट्रांग रूम की चाबी नहीं दी तो पगड़ी की तरह गोलियों से तुम्हारा जिस्म छलनी कर दिया जाएगा। इसका मुझे पता था, इसलिए मैंने उसे लॉक किया ही नहीं। स्ट्रांग रूम खोलो। किक। तड़ाक। ओ भागो, बैंक लूटने आए थे। अजगर की जकड़ से निकल सकते हो मगर साबू की नहीं। इंस्पेक्टर गोजा, संभालो इन्हें। जाकर सबसे पहले मुझे एक नई पगड़ी का इंतजाम करना होगा। मिलावटी दूध। बीनी कहाँ चली? एक नई दूध की डेयरी खुली है, वहाँ दो लीटर दूध के साथ आधा लीटर फ्री मिलता है। वह पानी मिलाता होगा। नई दूध में मोटी मलाई आती है, पड़ोसन लाई है। उतने दाम में ज़्यादा दूध मिलेगा। आधे घंटे बाद मैं दूध ले आई हूँ। दूध की मलाई से मक्खन और देसी घी बनाऊंगी। पीने में इस दूध का स्वाद स्वाद अजीब सा है, मगर वह सस्ता तो है। वो उल्टियाँ आने लगी, आँख थू। यह फूड पॉइजनिंग का केस है। लगता है पेशेंट ने कुछ गलत खाया है, उसने दूध पिया था। बिनी तुम दूध कहाँ से लाई थी? डेयरी से। साबू आओ चले, अब तो आधी रात हो गई है, सबूत तो अभी मिलेगा।
खिड़की से अंदर जाना होगा। यह सफ़ेद पाउडर, शैम्पू की बोतलें और रिफाइंड किस लिए? यानी यहाँ मिलावटी दूध बनाया जाता है। हेलो पुलिस। सुबह फ़ूड इंस्पेक्टर या डेयरी मालिक मुजरिम है। मैं पॉली पैक दूध लाया हूँ तुम्हारे लिए, काफ़ी बनाता हूँ। पासवर्ड। दोस्त राहुल टेंशन में क्यों हो? गोल्डी मैं ऑफ़िस प्रोजेक्ट के पाँच लाख रुपए कैसीनो में हार गया हूँ। मुझे उधार दे दो, नुकसान की भरपाई करनी है। इतनी बड़ी रकम तो मेरे पास नहीं है। तुम अपने पापा से रुपए ले लो। वह कंजूस मुझे एक पैसा भी नहीं देगा, चाहे गुंडे मुझे उठा कर ले जाए। अपने पिता के बैंक अकाउंट का पासवर्ड बताओ, मैं इंटरनेट हैकिंग से सारा रुपया निकाल कर तुम्हें दे दूँगा। पासवर्ड है zero zero one two three four. घर पर सब कुछ करके दिखाना, अब कुछ करके दिखाना है। हाँ हाँ, अपने बाप को ठगने वाले सपूत को मैं करिश्मा दिखाता हूँ। रात हो गई, गोल्डी रुपए लेकर नहीं आया, उसका मोबाइल भी ऑफ़ है। बैंक में दीनानाथ जी आपका अकाउंट तो खाली है। नालायक, मेरा सारा रुपया कहाँ गायब हो गया? मेरा दोस्त फ्रॉड करके फरार हो गया है। चाचा चौधरी दीनानाथ की जमा राशि लेकर एक इंटरनेट हैकर फरार हो गया। Railway station, bus stand, airport छान मारे, यानी पंछी अभी उड़ा नहीं। यह उसका फ़ोटो और वह विदेशी सिगरेट का चैन स्मोकर है, काफ़ी है। चलो साबू, शहर के बाहर चलना है। हमें इस पुरानी हवेली पर नज़र रखनी है। हवेली से नौकर बाहर निकलता है। साबू मुझे उसके पीछे जाना, तुम मकान से किसी को बाहर मत जाने देना। काका विदेशी सिगरेट चाहिए, लो। रुको, क्या तुम्हारा मालिक इतनी तनख्वाह देता है कि महँगा विदेशी ब्रांड पी सको? यह हम नहीं, हमारे छोटे साहब पीते हैं। चलो उसके पास ले चलो। बाहर आओ, तुम फंस चुके हो। चले जाओ वरना मैं जान दे दूँगा। साबू एक्शन। धड़ाक। जाल साज। सिगरेट पीना तंदुरुस्ती के लिए हानिकारक है, उसी के कारण तुम पकड़े गए। इंस्पेक्टर मौजा, वेरा अपराधी नंबर टू। समाप्त दोस्तों, इतनी थी। ज़रूर लाइक सब्सक्राइब करना दोस्तों।